हमको जिन्दगी गुजारने के लिए नहीं भेजा है, मेरे दोस्तों, जिन्दगी बनाने के लिए भेजा है, एक है जिन्दगी गुजारना और एक है जिन्दगी को बनाना, आज हमारी जिन्दगी गुजर रही है, जबके जिन्दगी बनावे उसको अकलमन किया गया है, जि असल मसला तो जिन्दगी बनाना है और दुनिया में इस दुनिया के अस्बाब में रेते हुए निकल के बनाना कलमे का तकाजा क्या है उसको हम समझे हमने कलमा पढ़ा है उसको हमसे क्या चाहता है आज हमने हमारी मर्जी का दीन है मेरी समझ में आया उबर बर है और जुग्या देख लो यही चल रहा है बस असल दीन अखलाक महसरात इमानियात इबादात यह बड़े बड़े सोबे है दिन के यह जिन्दगी में कब आएगे भाई कि जब हम इसकी मेहनत करेंगे मेरे लोग को बिना मेहनत करें तो कोई चीज़ नहीं आती है इसकी मेहनत है और अल्ला की बड़ाई को हम जाने अल्ला की बड़ाई को पेचाने अल्ला कितने बड़े है सवाल है दुनिया का तो अल्ला ने तो हमको अपनी मा के पेट में भी अल्ला ने पाला है कोगे हम काम दंदा करने नहीं जाते हैं अल्ला ने मा के पेट में हमको पाला तो क्या दुनिया के पेट में अल्ला नहीं पालेगा भाई अल्ला जरूर पालेगे इसका यकीन बनाना है मेरे दोस्तों और यकीन बनेगा इस दावत की महनत से दूसरी कोई यग्या नहीं है आदमी का यकीन बनाने और जब तक यकीन नहीं बनेगा वहां तक से हम आमालों से लेने वाले नहीं बने क्योंकि जिन्दगी में इखलास आना बहुत जरूरी है मेरे दोस्तों इखलास ऐसी दोलत है कि ये आदमी को हिदायद देता है हिदायद मिल जाना ये बहुत बड़ी दोलत है आज हम दुनिया के अंदर गुमरा हो गए बस हमारा मकसद ये हो गया कमाना खाना बीबी बच्चे मकान दुकान दुनिया हमारे दिलों में ऐसी बस गई ऐसी बस गई कि दुनिया का मामुली नुकसान हमको बेचेन कर देता है आदमी देखे कि दुनिया का मामुली नुकसान हो जाता है तो आदमी बेचेन हो जाता है